Salman Khan का शो bigg boss 18 के वीकेंड के वार एपिसोड में हमें देखने के लिए मिला है। यहाँ पर Salman Khan Avinash मिश्रा को फटकार लगाते हुए नजर आते हैं और बताते हैं कि जब पिछले हफ्ते उनके कैरेक्टर पर सवाल उठाया गया था तो Avinash को काफी ज्यादा बुरा लगा था। तो इस हफ्ते Avinash ने चाहत के कैरेक्टर पर जिस तरीके की बातें नेशनल टेलीविजन पर की, क्या वो सही थी या फिर गलत? Avinash से सलमान वापस से वो लाइन्स जो है वो रिपीट करने को कहते हैं और साफ तौर पर कहते हुए नजर आते हैं कि Avinash जिस तरीके से घर में सबका इंटेंशन चेक करने की कोशिश करते हैं, उनका क्या इंटेंस है यही सलमान को अभी तक समझ में नहीं आया। वो इस घर में विलन बनने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो भी उनसे नहीं हो पा रहा। अगर वो ग्रे शेड में दिखना चाहते हैं तो अच्छे तरीके से दिखे। वेल यहाँ पर सलमान जो है वो Avinash को ये भी कहते हुए दिखाई दिए कि तुम्हारा नाम भले ही Avinash हो लेकिन जिस तरीके की तुम चीजें कर रहे हो उससे तुम खुद का ही विनाश करने वाले हो। यहाँ पर सलमान एडवाइस Avinash को देते हुए नजर आए कि उन्हें गेम जो है सही तरीके से खेलनी चाहिए और अपने गुस्से पर थोड़ा तो कंट्रोल करना चाहिए और वो क्या बोल रहे हैं वो सोच समझ कर ही कहना चाहिए। वहीं आपको बता दें bigg boss जो है वो contestants से गेम खेलने के लिए कहते हैं, जहां पर contestants को टास्क के दौरान उस कंटेस्टेंट को उठाना होता है जिसे वेकअप अलार्म की जरूरत है। यहाँ पर Avinash रजत दलाल को उनकी नींद से जगाते हुए नजर आते हैं। सारा शहजादा धामी का नाम लेते हैं, विविन डिसेना भी शहजादा धामी का नाम लेते हैं। शिल्पा शिरोडकर विविन का नाम लेती और कहती है कि राशन के वक्त उनको विविन की जरूरत थी लेकिन विविन वहां पर आकर नहीं खड़े रहे। वहीं चाहत भी विविन डिसेना से ये कहती है कि उन्हें इस शो में बने रहने के लिए उनकी जरूरत नहीं है, वो अकेली आई है और अकेले ही अपने गेम को कंटिन्यू कर सकती है। एलिस अरफीन का नाम लेती है, शहजादा धामी भी अरफीन का नाम लेते हैं, अरफीन ईशा का नाम लेती है, करणवीर ईशा का नाम लेते हैं। भाई ईशा करणवीर को जगाती हुई नजर आती है और कह रही होती है कि करणवीर को लगता है कि वो हमेशा सही है लेकिन ऐसा कभी भी नहीं होता है। नायरा भी करणवीर का नाम लेती है और कहती है कि वो हमेशा सबको पोक करते रहते हैं। जो Avinash को वेकअप होने के लिए कहती है और कहती है कि वो इस घर में विलन बिल्कुल नहीं लग रहे, जो उनकी गलत फहमी है। तजिंदर Avinash का नाम लेते हैं, रजत दलाल भी Avinash का नाम लेते हैं, वही श्रुतिका भी Avinash का नाम लेती हुई नजर आती है और उनसे कहती है कि bigg boss की इस दुनिया में वो अपने दोस्त एलिस और ईशा से आगे बढ़कर भी बाकी चीजों को देखे और लोगों के साथ टाइम स्पेंड करे। वेल आपका Salman Khan की Avinash को लगाई इस फटकार पर क्या कुछ है कहना हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।